नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 30 मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। ESIC Patna ने निकाली विभिन्न पदों पर भर्तियां। ब्लैक फंगस को लेकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने किया बड़ा ऐलान। Bihar में बारिश ने तोड़ा 10 साल का रिकॉर्ड। ट्रांसपोर्ट मीडिया, ट्यूब्स और वेंटिलेटर लेकर patna एयरपोर्ट पहुंचा वायुसेना का विमान। पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को बढ़ाने पर एकमत दिखे मांझी और सहनी। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ESIC Patna ने निकाली विभिन्न पदों पर भर्तियां। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने विभिन्न पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए इच्छुक अभ्यर्थी ESIC की आधिकारिक वेबसाइट esic.nic.in के जरिए आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए इच्छुक अभ्यर्थी ESIC की तरफ से जारी आधिकारिक नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इन पदों पर अभ्यर्थियों का चयन इंटरव्यू प्रक्रिया के तहत किया जाएगा। इंटरव्यू चार जून और आवेदन करने की अंतिम तारीख दो जून तय की गई है। Bihar में Covid-19 के मिले 1500 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर चौदह सौ इक्यानवे मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या इक्कीस हजार चौरासी पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में तिरपन, अलवर में छत्तीस, औरंगाबाद में सत्तर, बांका में पांच, बेगूसराय में पचासी, भागलपुर में अट्ठाईस, Bhojpur में बीस, बक्सर में आठ, दरभंगा में बत्तीस, east Champaran में उन्नीस, गया में छियानवे, गोपालगंज में छिहत्तर, jamui में ग्यारह, jehanabad में चार, kaimur में पांच, katihar में चौवालीस, khagaria में इकतीस, kishanganj में चौंतीस, lakhisarai में सत्रह, madhepura में उन्नीस, madhubani में बयालीस, munger में पैंतालीस, muzaffarpur में उनचास, nalanda में पैंसठ, nawada में चौदह, patna में एक सौ छियानवे, purnea में इकतीस, rohtas में उन्नीस, saharsa में एक सौ ग्यारह, samastipur में एक सौ दस, saran में सत्ताईस, शेखपुरा में सात, sheohar में ग्यारह, sitamarhi में नौ, siwan में इकतालीस, supaul में चालीस, vaishali में अट्ठाईस, West Champaran में चौदह मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही उनचालीस ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में पांच हजार एक सौ अड़सठ मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर बयासी हजार चार सौ अड़सठ सैंपल की जांच की गई है। ब्लैक फंगस को लेकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने किया बड़ा खुलासा। Covid-19 के वर्तमान परिस्थिति के बीच Bihar समेत पूरे देश में ब्लैक फंगस के मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही थी। यही कारण है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बीते दिन इस फंगस से मुकाबले के लिए बड़ा ऐलान किया है, जिसके तहत Bihar के सभी मेडिकल कॉलेज में इलाज करवाने की सुविधा मुहैया करवाने की तैयारी शुरू हो रही है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने फंगस के बढ़ते खतरे को देखते हुए चिंता जाहिर की। इसके साथ ही उन्होंने ट्वीट कर बताया कि Bihar में ब्लैक फंगस के मरीजों की संख्या में वृद्धि हुई है। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग को सभी चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पतालों में इसके इलाज के लिए आवश्यक व्यवस्था करने का आदेश दिया गया है। हालांकि इन सब के बीच लोगों को सबसे ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। Bihar में नाबालिग बच्चों को हर महीने सरकार देगी पैसे। Covid-19 संक्रमण की चेन Bihar में कमजोर होती नजर आ रही है। Covid-19 के 15 से बीस हजार मामले रोज मिलने वाले के बीच अब संख्या जो है 2000 तक पहुंच गई है। इसी बीच बड़ी संख्या में लोगों की जान चली गई है। एक अनुमान के मुताबिक Bihar में तैंतालीस बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने Covid-19 से अपने स्वजनों को खो दिया है। इन सभी मुद्दों को ध्यान में रखते हुए ही निकटतम स्वजन को हर महीने एक हजार रुपए देने का सरकार ने ऐलान किया है। इसके साथ ही समाज कल्याण विभाग कार्यालय से प्राप्त जानकारी के अनुसार जिन बच्चों के माता पिता की जान Covid-19 के कारण गई है, उन्हें सरकार द्वारा संचालित परवरिश योजना के तहत भरण पोषण के लिए एक हजार रुपए की आर्थिक मदद दी जाएगी। साथ ही कोरोना काल में अगर कोई नाबालिग बच्चा अनाथ होता है और फिर उसकी देखरेख के लिए उसके कोई स्वजन सामने नहीं आते, तो ऐसे बच्चों को विभाग अपने स्तर से समाज कल्याण विभाग की देखरेख में संचालित केयर होम आश्रय गृह में रखेगा। Bihar में बारिश ने तोड़ा 10 साल का रिकॉर्ड। Yass चक्रवात बंगाल और उड़ीसा की खाड़ी में उठने के बाद काफी तबाही मचा चुका है। इतना ही नहीं, Bihar में भी बारिश काफी ज्यादा देखने को मिली। हालांकि मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो प्रदेश में पिछले 10 सालों में मई महीने में सर्वाधिक बारिश हुई है। Patna मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानी संजय कुमार की माने तो तूफान के प्रभाव को राज्य के अधिकांश इलाकों में समाप्त हो गया है। अब दबाव के बाद की स्थिति बनने लगी है। शनिवार से राजधानी समेत दक्षिण Bihar के अधिकांश भागों में मौसम साफ हो गया है, लेकिन उत्तरी Bihar के कुछ इलाकों में भारी तो कुछ क्षेत्रों में मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा बारिश katihar के मनिहारी में रिकॉर्ड की गई। वहां कुल 250 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई है। राजधानी में पिछले 36 घंटे में 109 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। रेल टिकट पर मिलेगा पाँच परसेंट का डिस्काउंट। भारतीय रेलवे ने रेल टिकट पर पाँच परसेंट डिस्काउंट देने का ऐलान किया है। Covid-19 संक्रमण काल में नगद भुगतान में कमी लाने के लिए रेलवे की तरफ से ऑनलाइन भुगतान के साथ साथ यूपीआई से भुगतान को बढ़ावा दिया जा रहा है। अब रेलवे की तरफ से काउंटर पर आरक्षित टिकट की बुकिंग का भुगतान यूपीआई से करने पर पाँच फीसद की छूट मिलेगी। छूट की राशि भुगतान करते समय ही टिकट की राशि में एडजस्ट कर दी जाएगी। इसको लेकर रेलवे बोर्ड की तरफ से सभी जोन के महाप्रबंधकों को सर्कुलर जारी कर दिया गया है। जीएम की तरफ से सभी मंडलों के रेल प्रबंधक को आदेश भी भेज दिया गया है। यह सुविधा अगले साल बारह जून तक यात्रियों को मिलेगी। जीएसटी रिटर्न नहीं भरने वाले कारोबारियों को सरकार ने दी राहत। जुलाई 2017 से अप्रैल 2021 तक जीएसटी दाखिल नहीं करने वाले कारोबारियों को केंद्र सरकार की तरफ से राहत मिली है, जिसके तहत ऐसे कारोबारियों को एकमुश्त छूट देने का निर्णय लिया गया है। उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के साथ जीएसटी काउंसिल की परिचय बैठक में भाग लेने के बाद यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार ने बड़ी छूट देते हुए उनके लिए भी विलंब शुल्क की अधिकतम सीमा तय कर दी है, जिसके तहत एक जून 2021 से इकतीस अगस्त 2021 तक दाखिल की जा सकती है। तो शून्य कर देयता वाले कारोबारियों के लिए अधिकतम विलंब शुल्क पाँच सौ रुपये, जबकि अन्य मामलों में अधिकतम एक हजार रुपये विलंब शुल्क देय होगा। Covid-19 की दूसरी लहर में Bihar सरकार ने अब तक खर्च किए 2000 करोड़। Covid-19 की दूसरी लहर Bihar में अब थमती नजर आ रही है। हालांकि इन सबके बीच Bihar सरकार की तरफ से दूसरी लहर के लिए किए गए खर्चे का ब्यौरा साझा किया गया है, जिसके तहत राज्य में टीकाकरण, टेस्टिंग, दवा, ऑक्सीजन और इलाज समेत अन्य सभी तरह के संसाधनों पर करीब दो करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इस आपदा के दौरान आपदा स्थिति में शुरू किए गए सामुदायिक किचन, कोविड 19 सेंटर और टेस्टिंग सेंटर समेत अन्य सभी पर किए गए खर्च भी शामिल है। फिलहाल इस मद में खर्च हो रही बड़ी सी राशि मुख्य रूप से आपातकालीन फंड के जरिए ही खर्च हो रही है। इनमें सबसे ज्यादा खर्च टीकाकरण पर ही सरकार ने किया है। अब तक जितने लोगों का टीकाकरण हुआ है उस पर करीब एक हजार करोड़ रुपए सरकार की तरफ से खर्च किए जा चुके हैं। अगले महीने से होगी बाढ़ प्रभावित गांव की रेकी। Bihar में बाढ़ की संभावनाओं को देखते हुए आपदा बल और अधिकारी 15 जून से प्रभावित गांव की रेकी करने वाले हैं, जहां पर सभी लोगों को बचाव के टिप्स दिए जाएंगे। मिली जानकारी के अनुसार ये ऐसे गांव होंगे जहां पहले के साल में भी बाढ़ का कहर देखने को मिला है। इन गांव में आपदा बल के जवान लोगों के बीच जाकर यह बताएंगे कि Covid-19 में अगर बाढ़ आती है तो वो सुरक्षित कैसे बाहर निकल सकते हैं। हालांकि दस जून को ही एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जवानों को जिलों में तैनात कर दिया जाएगा। रेकी के दौरान गर्भवती महिलाएं, बुजुर्गों और बच्चों का ब्यौरा भी बनाया जाएगा। बाढ़ से बचाव और अन्य अत्याधुनिक आपदा प्रबंधन उपकरणों के साथ katihar, अररिया, supaul, kishanganj, दरभंगा, muzaffarpur, गोपालगंज, मोतिहारी, बेतिया, nalanda, छपरा, Patna और बक्सर में रेकी का काम पहले किया जाएगा। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे अखिलेंद्र मिश्रा की। अखिलेंद्र मिश्रा का जन्म Bihar के siwan जिले में 28 सितंबर 1960 को हुआ था। अखिलेंद्र मिश्रा एक भारतीय फिल्म अभिनेता हैं जिन्होंने 1990 के दशक में दूरदर्शन पर प्रकाशित किए जाने वाले चंद्रकांता में क्रूर सिंह का किरदार निभाया था और उन्हें उसी किरदार के लिए जाना जाता है। अखिलेंद्र मिश्रा ने अब तक अपने टीवी और फिल्मी करियर में कई टीवी सीरियल्स और कई फिल्मों में काम किया है, जिसके तहत उन्नीस सौ निन्यानवे में सरफरोश में वो मिर्ची सेठ के किरदार में नजर आए थे। इसके साथ ही दो हज़ार आठ में रामायण सीरियल में रावण के रोल में देखे गए थे। अखिलेंद्र मिश्रा की फिल्मों की बात करें तो बेदर्दी, तरकीब, लगान, लाल सलाम, गंगाजल, परवाना, फिदा, हलचल, जागो, वीर ज़ारा, शिखर, एक अजनबी, भूत अंकल, आजा नचले, दिल्ली सिक्स, दो दुनी चार समेत कई फिल्मों में उन्होंने काम किया है। इसके साथ ही दिया और बाती हम, महाभारत, तू मेरा हीरो जैसे टीवी सीरियल में भी वो नजर आए हैं। पीएम आवास योजना में इस बार ज्यादा सतर्क रहेगी Bihar सरकार। जमीन की कमी के चलते आवास से वंचित गरीबों को जल्द से जल्द राहत मिलने वाली है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग उन्हें सरकारी जमीन दिलवाने की तैयारी कर रहा है। विभाग पहले ही इस कोशिश में जुट चुका है। साल भर से जारी Covid-19 की वजह से काम आगे नहीं बढ़ सका। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने इस बात की जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया कि लॉकडाउन समाप्त होने के बाद वो अभियान बसेरा पर ध्यान देंगे। साथ ही Bihar सरकार की पिछली बार की गलती को नहीं दोहराएंगे। आपको बता दें, चालू वित्त वर्ष में अकेले प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में साढ़े ग्यारह लाख नए आवास आवंटित किए गए हैं। ट्रांसपोर्ट मीडिया ट्यूब्स और वेंटिलेटर लेकर Patna एयरपोर्ट पहुंचा वायुसेना का विमान। Bihar में Covid-19 के खिलाफ चल रही लड़ाई के बीच भारतीय वायुसेना का एक विमान शनिवार को दिल्ली से Patna एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। इसमें अठारह हजार वायरल ट्रांसपोर्ट मीडिया ट्यूब्स और नब्बे वेंटिलेटर थे। एयरपोर्ट की टीम ने राज्य सरकार को इसका सुचारू संचालन और डिलीवरी सुनिश्चित कराने को कहा, जिसकी सारी जानकारी सरकारी अधिकारी की तरफ से दे दी गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, वैसे तो Bihar में Covid-19 के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन सरकार फिर भी सतर्कता बरतते हुए लगातार संक्रमितों के इलाज में जुटी हुई है।
पप्पू यादव को जमानत के लिए करना होगा और इंतजार। बत्तीस साल पुराने मामले में सलाखों के पीछे बंद हुए जन अधिकार पार्टी के प्रमुख पप्पू यादव की मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। बीते दिन madhepura के जिला एवं सत्र न्यायाधीश की अदालत में पप्पू यादव को जमानत नहीं दी गई, जिसके कारण उन्हें अभी जेल में ही रहना होगा। इसके पहले पप्पू यादव की जमानत याचिका उनके ट्रायल कोर्ट से रिजेक्ट हो चुकी है। खबरों की माने तो जिला एवं सत्र न्यायाधीश रमेश चंद्र मालवीय की अदालत में वर्चुअल माध्यम से पप्पू यादव की जमानत याचिका पर सुनवाई की गई, जिसमें पप्पू यादव के अधिवक्ता संजीव कुमार ने जमानत के पक्ष में अपनी दलील दी, जिस पर न्यायालय ने एक जून को अगली सुनवाई की तारीख निर्धारित की है। इस दौरान निचली अदालत केस का रिकॉर्ड मंगवाने का आदेश दे चुकी है। हालांकि इससे पहले madhepura की ए सी जे एम कोर्ट में भी पप्पू यादव की जमानत अर्जी दाखिल की गई थी, जिसे कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया था। Bihar के छह जिलों में दस से भी कम आए Covid-19 के मरीज। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से Bihar के लिए राहत भरी खबर सामने आई है, जिसके तहत छह ऐसे जिलों को चिन्हित किया गया है जहां पर Covid-19 संक्रमितों की संख्या 10 से भी कम बताई गई है, जो कि Bihar के लिए एक राहत की खबर है। आपको बता दें, कुछ समय पहले ही Bihar में पंद्रह हजार से ज्यादा मरीजों की पुष्टि हर दिन हो रही थी, लेकिन अब मामले पंद्रह सौ से कम पर आ गए हैं, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग लगातार परेशान नजर आ रहा था। लेकिन बीते दिन जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार छह ऐसे जिलों की पहचान की गई है जहाँ मामले काफी नियंत्रण में आ गए हैं, जिसके तहत बांका, बक्सर, jehanabad, kaimur, शेखपुरा, sitamarhi ऐसे जिले हैं जहां पर संक्रमितों की संख्या नियंत्रित देखी गई है। ट्रायल के लिए एम्स में सत्तर बच्चों ने करवाया रजिस्ट्रेशन। Covid-19 के वर्तमान माहौल के बीच वैक्सीनेशन ही एकमात्र उपाय बनकर सामने आया है। इसी को ध्यान में रखते हुए Bihar में बच्चों को दिए जाने वाले वैक्सीन के ट्रायल की व्यवस्था शुरू कर दी गई है, जिसके तहत बीते दिन ट्रायल के लिए एम्स में सत्तर बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करवाया। हालांकि एम्स के डॉक्टरों ने पाँच सौ पचास बच्चों का ट्रायल का लक्ष्य रखा था, लेकिन दूसरे दिन मात्र सत्तर बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करवाया। डॉक्टरों की माने तो सत्तर बच्चों का रजिस्ट्रेशन ही हो पाया है। सभी बच्चे patna जिला के आसपास के हैं। दो दिन से लगातार हो रही बारिश के कारण लोग इसमें ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे। patna एम्स के उप अधीक्षक अनिल कुमार ने कहा कि कम बच्चों का रजिस्ट्रेशन चिंता की बात नहीं है, दो तीन दिनों के अंदर लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जाएगा। Yass तूफान के असर और बाढ़ से सुरक्षा के लिए जल संसाधन विभाग ने शुरू की निगरानी। पिछले अड़तालीस घंटे के दौरान चक्रवात के कारण मध्यम से भारी बारिश पूरे Bihar में दर्ज की गई, इसके कारण राज्य के ज्यादातर नदियों के जलस्तर में वृद्धि हुई है। उत्तर और दक्षिणी Bihar के सभी नदियां अभी खतरे के निशान से हालांकि नीचे दर्ज की गई है। वहीं नेपाल प्रभाग के जलग्रहण क्षेत्र में बारिश होने के कारण कोसी और गंडक नदी के जल स्तर में वृद्धि हुई है। मिली जानकारी के अनुसार कोसी नदी का जलस्राव इक्यानवे हजार पंचानवे क्यूसेक, जबकि गंडक नदी का एक लाख इक्कीस हजार पाँच सौ क्यूसेक था, जिसको ध्यान में रखते हुए राज्य के जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने बताया कि Bihar की सभी नदियों की सतत निगरानी की जा रही है। फील्ड इंजीनियर नदियों के जलस्तर और बराजों पर सभी संबंधित डेटा हर घंटे मुख्यालय को भेज रहे हैं।
केंद्र सरकार के सात साल पूरे होने पर Bihar भाजपा बीस हजार गांव में करेगी सेवा। केंद्र सरकार ने सात साल पूरे कर लिए हैं। Covid-19 के कारण भाजपा 30 मई को सेवा दिवस के रूप में मनाने वाली है, जिसके तहत आम लोगों से जुड़ने का और उनकी सेवा करने का लक्ष्य तय किया गया है। इसको लेकर भाजपा कार्यकर्ता आज गाँव गाँव जाने वाले हैं। इस बाबत भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि तीस मई को केंद्र की एनडीए सरकार के सात साल का कार्यकाल पूरा हो रहा है। Covid-19 के विपरीत परिस्थितियों में भाजपा ने यह निर्णय लिया है कि सेवा ही संगठन के माध्यम से बीस हजार गाँव से सेवा का कार्य करेगी। इसके तहत लोगों को जरूरत के हिसाब से mask, sanitiser, PPE kit, ration और अन्य सामान भी बांटे जाएंगे। मुख्यमंत्री ने की दरभंगा एयरपोर्ट की तारीफ। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बीते दिन अप्रत्यक्ष रूप से हाल ही में कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम के द्वारा दरभंगा डीएमसीएच की बदहाली पर किए गए बयान का जवाब दिया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट के माध्यम से कहा कि केंद्र सरकार के सहयोगी और राज्य सरकार के अथक प्रयास से दरभंगा हवाई अड्डा नवंबर 2020 से चालू हो गया है। इससे मिथिला के लोग देश के अनेक शहरों के संपर्क में बने हुए हैं। Covid-19 के बावजूद राज्य के इस तीसरे हवाई अड्डे से रिकॉर्ड संख्या में लोगों का आवागमन संभव हो पाया है। उन्होंने कहा कि राज्य की प्रगति में दरभंगा एयरपोर्ट सहायक होगा। वहीं इससे पहले भाजपा के दूसरे नेताओं ने भी पी चिदम्बरम पर हमला बोला था। Yass तूफान को लेकर तेजस्वी यादव ने साधा सरकार पर निशाना। Yass तूफान का असर Bihar में भी साफ तौर पर देखने को मिला है, जिसके तहत Patna समेत कई शहरों में जलजमाव की स्थिति एक बार फिर से उत्पन्न देखी गई है। इसी को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बीते दिन एक वीडियो शेयर करते हुए ट्वीट जारी किया, जिसके तहत उन्होंने कहा कि Bihar के शहरों को स्मार्ट बनाने के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई भी ड्रेनेज की व्यवस्था सही तरीके से नहीं की गई है। कोने कोने में कूड़े का ढेर है। कोई आश्चर्य नहीं है कि Bihar के शहर सबसे ज्यादा प्रदूषित और गंदे हैं। आपको बता दें, तेजस्वी यादव ने बीते दिन दरभंगा में जलजमाव से जुड़ा एक वीडियो साझा कर उक्त बातें कही। साथ ही 16 साल की एनडीए सरकार पर भी सवाल उठाया। Patna पहुंचे सांसद रविशंकर प्रसाद ने गिनाई अपनी मजबूरियां। बीते दिन राजधानी Patna पहुंचे सांसद रविशंकर प्रसाद ने Bihar से गायब रहने के पीछे की अपनी मजबूरियां बताई हैं, जिसके तहत पीएमसीएच का दौरा करने पहुंचे और Covid-19 संक्रमण को लेकर हॉस्पिटल दौरा के लिए पहुंचे और कार्यों की समीक्षा करने पहुंचे। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि लॉकडाउन होने के कारण कभी भी आवागमन की अनुमति नहीं थी। मैं Patna में नहीं था, लोगों को यह बात समझनी चाहिए, लेकिन मैं दिल्ली में रहकर Patna के हालात की जानकारी लेता रहा था। उनका यह भी कहना था कि मेरी इच्छा थी कि मैं Patna में ही रहूं, लेकिन लॉकडाउन के कारण Patna आना उचित नहीं समझा। आज प्रशासन से चार घंटे की अनुमति मिली है। डॉक्टर ऑक्सीजन और स्वास्थ्य सामग्रियों की व्यवस्था देख रहा हूँ। पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को बढ़ाने पर एकमत दिखे मांझी और सहनी। 15 जून को पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को खत्म कर दिया जाएगा। इसी बीच बीते दिन एनडीए के सहयोगी और Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी से मुलाकात करने मुकेश सहनी पहुंचे थे। दोनों के बीच मुलाकात के विभिन्न मुद्दों पर विस्तार से चर्चा हुई। वहीं पशुपालन मंत्री ने कहा कि डिजिटल सिग्नेचर की वजह से काफी पंचायत में कार्य प्रभावित हो रहा है। ऐसे में यदि पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को नहीं बढ़ाया गया तो विकास कार्य प्रभावित हो सकता है। ऐसे में सरकार को पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को जब तक चुनाव की अधिसूचना जारी नहीं होती तब तक के लिए बढ़ा देना चाहिए।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। 1606 में सिखों के पांचवें गुरु अर्जन देव का निधन हुआ था। 1826 में पहले हिंदी साप्ताहिक पत्र उदंत मार्तंड का प्रकाशन हुआ था। उन्नीस सौ सतासी में गोवा को राज्य का दर्जा मिला और गोवा भारत का छब्बीसवां राज्य बना। 2012 में विश्वनाथन आनंद पांचवी बार विश्व शतरंज चैंपियन बने। 1935 में भारत के प्रख्यात सितार वादक देबू चौधरी का जन्म आज के दिन हुआ। उन्नीस सौ नौ में पंडित मुखराम शर्मा का जन्म हुआ था, जो भारतीय हिंदी फिल्मों के सुप्रसिद्ध कथा, पटकथा और कहानी लेखक थे। आईपीएल 2021 के मैचों को लेकर बीसीसीआई ने किया ऐलान। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए आईपीएल के बाकी बचे मैचों को स्थगित कर दिया गया था, जिसके बाद बीसीसीआई ने एक बार फिर से बाकी बचे मैचों के आयोजन का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत सितंबर अक्टूबर के महीने में बीसीसीआई यूएई में ही टूर्नामेंट कराने की योजना बना रहा है, जिसके तहत पच्चीस दिन के अंदर बाकी बचे मैचों को पूरा कराने का लक्ष्य रखा गया है। खबरों की माने तो एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड से बात हो रही है और वो पिछली बार की तरह ही अबू धाबी, दुबई और शारजाह में बाकी बचे हुए मैच को करवाने को राजी हो गए हैं, जिससे विदेशी खिलाड़ियों से उनकी उपलब्धता के बारे में बातचीत करनी और ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी शायद उपलब्ध हो, लेकिन इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के खिलाड़ियों को लेकर संशय बरकरार है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव उनतीस मई को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम छियालीस हजार पाँच सौ अस्सी रुपए था, वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम सैंतालीस हजार पाँच सौ अस्सी रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो इकहत्तर हजार छह सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत छियानवे दशमलव चार चार रुपए प्रति लीटर और डीजल नब्बे दशमलव चार सात रुपए प्रति लीटर था। अब व्हाट्सएप पर अपने पसंदीदा भाषा में कर सकते हैं बात। अब व्हाट्सएप जैसी मैसेजिंग एप्लीकेशन पर आप अपने पसंदीदा भाषा में बात कर सकते हैं, जिसके तहत सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन करना होगा और उसके बाद Google Indic keyboard app download करनी होगी। एक बार जब यह आपके फ़ोन में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा तो उसके बाद आपको सेटिंग्स में जाना है और लैंग्वेज और इनपुट ऑप्शन पर टैप करना है। अब आपको अपने मौजूदा कीबोर्ड पर टैप करना है और उसके बाद चूज कीबोर्ड पर टैप करना है। अब आपको लैंग्वेज और इनपुट ऑप्शन पर वापस जाना है, मौजूद कीबोर्ड पर टैप करना है और फिर इंग्लिश और इंडिक लैंग्वेज ऑप्शन का चयन करना है। इस प्रक्रिया को करने के बाद आपको किसी भी मैसेजिंग ऐप पर जाना है और इंग्लिश में हिंदी टाइप करना शुरू करना है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है गुनगुन कुमार, धर्मवीर कुमार, विकास पासवान, दिनेश लाल यादव, सुनील कुमार, मनोहर लाल, आतिफ खान और उपेंद्र कुमार, रविकांत कुमार, शिव बचन कुमार, सुधीर सिंह, गोविंद कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार मौजूदा हालात को देखते हुए क्या Bihar सरकार को पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल को बढ़ा दे?